हेलो आज वेल्कम बेक टू दर टेथ फ्लॉल एज तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पेक्टिस करेंगे अपनी यस्टेडे रूटीन की किस तरीके से यस्टेडे रूटीन को बताया जाता है तो वीडियो को स्टार्डिंग से लेकर इन तक जरूर देखेगा चलिए व जो पास्ट इंडेफिनेट टैंस से इसका स्टक्चा जान लेते हैं जिससे के आप इसली तरीके से अपनी यस्टेडे रूटीन को किसी के भी साथ शेर कर पाएंगे तो देखी स्टार्डिंग में हमें यूज करना होता है सब्जेक इसकी में यूज करना होता है वीडियो यह हमारा अफर्मेटिव का स्टक्चर है तो यहां पर आपको वीडियो का यूज करना है याद रखना है जब आपने ये स्टरी की कोई भी बात बता रहे हैं या पने पास्ट की कोई भी बात किसी के साथ शेर कर रहे हैं तो आप यहां पर वीडियो का यूज करेंगे जिक इतनी बात याद किए, subject, v2, object, subject में आपका आई आएगा, इसके बाद, v2, verb key, second farm, और आपको object का यूज करना है, इसके साथ आपको connecting words का यूज करना है, आप connecting words में आप यूज कर सकते हैं, या फिर आप after that का यूज कर सकते हैं, आप आफ्टर देट का यूज कर सकते हैं, directing words में आप then का user or after that का आप use कर सकते हैं अभी जो routine में आपको बता रहा हूं इस routine के आपको practice करना है इक दो बड़ आपको इसकी practice करना है इस के बाद इसको edit करके अपने according अपनी routine को change कर लिजएगा तो कुछ चीजय आपकी change हो सकती है बाकि जो common है वущstore रहेंżeं जो आपकी different हो वो आपने according set कर लीजेगा ठीक है जैसा आपको बताया जा रहा है पस वैसा आप करते जाएगा चलिए start करते हैं तो देखिए आपकी my yesterday routine starting में क्या करेंगे हमने लिखा my name is Rahul अब आपका जो भी नाम हो उसका change कर लीजेगा ठीक है no worries my name is Rahul today I am going to share my yesterday routine with you यारी के आज मैं आपके साथ अपनी yesterday routine को share करने वाला हूं आपने starting में अपना name बताया my name is Rahul जो भी आपका name है then today I am going to share my yesterday routine with you मैं अपनी yesterday routine आपके साथ share करने जा रहा हूं आगे हम बढ़ते हैं yesterday I got up at 6 o'clock in the morning अब देखिए यहां पर हमने got up का use किया अब got up का मतलब क्या होता है जाने जिए देखिए get up मतलब होता है उठना get up मतलब होता है उठना इसकी past form होती है got up यानि के उठा तो get up की past form क्या यूज़ करी है sentence यहां तक हो गया है आगे move करते है then or I brushed my teeth यानि के मैंने अपने teeth में brush किया तो यहां पर हमने इसकी second form यूज़ करी i brushed my teeth washed my face and took a shower ठीक है तो i brushed my teeth मैंने अपने teeth साफ किये brush किया washed my face अपना चेहरा साफ किया यानि के चेहरे को wash किया दोया and took a shower यानि के नहाया took a shower का मतलब होता है नहाना अब बात का use भी कर सकते है तो पूरा use sentence से इसका मतलब यह हुआ कि मैंने brush किया और अपने चेहरे को साफ किया और नहाया ठीक है इसके मतलब आगे move करेंगे after that after that का मतलब क्या होता है उसके बाद याद रिखीगा after that उसके बाद after that I went for a walk यानि के में घूमने के लिए चला गए अब मुस्री लोगों की habit होती है जो morning walk पर जाते है तो इसलिए हमने यहापे sentence को भी add कर दिया है after that उसके बाद I went for a walk में घूमने के लिए चला गए after coming back मतलब वापस आने के बाद बाद जब आप morning walk पर गए तो वहांस आप वापस आएंगे रेटान होंगे sentence हमारा क्या बनेगा after coming back वापस आने के बाद I took my breakfast यानि के मैंने अपना नाश्ता किया क्या होती है तो यह टेक फर्स्ट फर्म है इसकी वीडियो अमने यूज करा तुक I took my breakfast and got ready for my school मैंने अपना नाश्ता किया और school के लिए ready हो गया तो get की second form got तो यह पर आमने वीडियो का यूज करा तो क्या बना after coming back वापस आने के बाद I took my breakfast मैंने अपना नाश्ता किया यहां पर तुक की second form और यहां हमने वाच्ट यूज कर रहा है तो यहां पर आप तुक कर लेंगे तेक की second form और यहां हमने वाच्ट यूज कर रहा I washed my hands मैंने अपने hands को wash किया and took my lunch और मैंने अपना लंच किया clear चलिए आगे move करेंगी after that उसके बाद I finished my homework मैंने अपना homework finish किया तो आपको जो भी school से homework मिला होगा उस school homework को finish कर लिया तो आप बोलेंगे I finished my homework after finishing my homework homework को finish करने के बाद after finishing my homework homework को finish करने के बाद I took rest for a while मैंने कुछ देर के लिए आराम किया take a second form I took rest for a while मतलब होता है कुछ समय के लिए मैंने rest किया clear है इतना आपको समझ आ रहा है न I took rest for a while चलिए आगे move करते है at 5 o'clock पाँच बजे in the evening I went to play cricket with my friends at 5 o'clock पाँच बजे in the evening I went to play cricket with my friends यानि कि शाम को पाँच बजे मैं अपने दोस्तों के साथ किस्तिव किर्केट खेलने चला गया I went to play cricket with my friends तो go की पास्ट फ़म क्या यूश करी हमने I want to play cricket with my friends, I Ḥ आपने दोस्तों के साथ किर्केट खेलने चला गया शाम को पाँच बजे अब आप केरगे मीति चले गहे, इसके बाद क्या किया आपने? अपने आपकेर की। वापस आने के बाद नहीं किanka किर्केर खेलकर वापस आए आइडिज पसकेजा aleat बजिते तक अब्जाने अब रर्दी करने अबजी तक आट an दिनर में ने डिनर किया रात का बोजन किया वित माय फेमली अपने परिवार के साथ अपनी फैंली की साथ ऐटुक डिनर वित माय फेमली लिथ अरवंड 10 O'Clock I went to sleep और लगबग 10 बजे में सो गया अराउन तो दोस्तों यह थी हमारी yesterday routine अब इसको चेंज कर सकते हैं आपके according जो भी आपकी routine है उसको चेंज कर लीजेगा पहले आप इसकी practice कीजिएगा इसको note कर लीजेगा फिर आपको यहां लगता है कि जो कुछ changes है तो उसको आप चेंज कर लीजेगा इससे आपके past की practice हो जाएग अगर आपनी yesterday routine अपनी past memories को दूसरों के साथ share करने की practice करेंगे तो आप past indefinite tense का ही use करेंगे I hope यह वीडियो आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को like जरूर कीजेगा अपने सभी friends के साथ जादे से जादा share भी कीजेगा और यही चैनल पर नहीं है तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा thanks for watching